हेलो आज की स्वीडियो में हम बोट के अपकमिंग लॉंच के बारे बाद करेंगे वह है बोट रोकर्ट नहीं बोट नर्वाना 751 आज इस वीडियो में जानेंगे इनका प्राइस क्या होगा फीचर्स क्या उपर करेंगे एंड लॉंच डीट क्या हो सकती है वोट 751 वीडियो के साथ भी आ जाएं तो सब्सक्रेब करना मत बूले मिरे नाम सुरुफ आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल से चलिए एक बार प्रोटक की स्पेसिफिकेशन की और नजर दाल देतें कि कि स्टार्ट का ये प्रोटक्त है तो वाइस आपके स्क्रीन के सामने जो ह है 751 ANC variant यहां पर अवैलेबल है तो आप देख सकते हैं कंप्लीटली ये ओन ये डिजाइन है आज हमने अन्बॉक्स किया था बोट का जो है है एडफोन्स गेमिंग हैडफोन्स थे तो आप चाल के अन्बॉक्सिंद देख सकते हैं तो ज्यादा एंस नहीं है आपको 33 db त आपको जो की एंटि-Nource signal जो है वो क्रेड करेगा एंजिट नोइस है वह किंढ हो जाएगी Automatically तो आप यहां पर देख सकते हैं कि किस जो है वेरियंट की एंड किस तिंक की साउंड कितनी है तो around AC की साउंड ये ब्म्यूट कर सकता है जो कि अगर मैं बात करूं तो डीजो बड्स जी प्रो जो है वो स्पोट करते हैं 65 hours का अब huge battery backup है guys without ANC and ANC के साथ आपको 54 hours का मिल जाते हैं अगर 50 के जगा 40 भी मिलता है और old तो काफी अच्छे performance होने वाले है क्योंकि 40 hours use करने में around 1 week लग जाएगा fast charging है 10 minute में 10 hours का दे देते हैं battery backup जो की काफी amazing thing है ambient mode में मिलते हैं and again guys मैं boat से complain करूँगा like कोई भी यहां पर application का support नहीं देगा अगर application का support होता then काफी चीज़े better हो सकती थी 40 mm के driver है and base रगार कूल मिला के ठीक होने वाला है 40 mm के driver recently जो थे हमने noise के headphones पर test के थे नहीं better performance नहीं थी outdated variant है जो 5.0 है type c port है कुछ buttons दे गए हैं and three color में यह available होगा तो रही बात pricing के guys तो pricing क्या होने वाली है तो guys यह इस पर फीचर के साथ pricing about 754 ANC की होने चाहर करीबन करीबन 3000 रुपीज बट जितना मुझे पता है और idea है price 3000 तो वोट काफी rare chance में रखेगा 50% से भी कम chance है कि 3000 रुपीज आएगा but most chances है वो आएगा price 3500 to 4000 रुपीज बट अगर आपको 4000 में 33 DB मिल रहा है ANC तो वो इतना अच्छी तरह से work नहीं करेगा अगर isolation अच्छी नहीं है अगर isolation अच्छी होगी तो आप तक काफी अच्छी तरह से better work करता हो दिख जाएगा तो व्याइज क्या यहां पर drawback है आपको कोई भी gaming mode नहीं देवागे dedicated Bluetooth version outdated है sweat resistant water resistant के लिए अभी भी कोई भी official comment नहीं है इस headphones के बारे में तो कुछ drawbacks भी है but fast charging है काफी battery backup है mic भी दिया गया ANC भी है तो यह सबी चीज़े है 40 mm के driver है 40 mm ऐसा नहीं की काफी यूज है तो 40 mm फूल मिला के ठीक वर्क करता हूँ दिख जाएगा headphones में तो गाइस लोंच देट के अगर मैं बात करूं तो अरौंड 7 फैब के रहूंड यह देखने को मिलेगा 7-10 फैब के बीच में तो जब भी लोंच होगा हम purchase करके unboxing आपके लिए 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 आए तो इ